अमरूद की खेती आपने बहुत जगह पे देखा होगा। आपने ये भी सुना होगा कि अमरूद की खेती में किसानों को लाखों मुनाफा होता है और ये बिल्कुल सही है। लेकिन ये तभी संभव है जब भी अमरूद की खेती के बारे में आपको पूरी जानकारी हो, खास करके उसकी होने वाली सभी तरह की बीमारी और उसका उपचार। आज की वीडियो पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि अमरूद में होने वाली सभी तरह की बीमारी और उसका उपचार आप कैसे बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। आज तक आपने अमरूद के बारे में अगर कोई भी जानकारी नहीं लिया है या अमरूद खेती आप करना चाहते हैं, आप आपको कुछ ज्ञान नहीं है, तो भी ये वीडियो देखने के बाद आप बहुत आसानी से अमरूद में होने वाली सभी तरीके की बीमारी और उसके उपचार आसान से कर सकते हैं। दोस्तों, मेरा नाम है जितेंद्र और आप देख रहे हैं Indias Farming. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे उकटा रोग या उसको सूखा रोग भी बोलते और इंग्लिश में उसको विल्ट बोलते। तो ये रोग को हम लोग पहचानेंगे कैसे? अगर ये रोग होता है तो सबसे पहले क्या होता है, पत्ता सूखने लगता है और रोल हो जाता है। अगर आपने दो से तीन दिन या चार दिन अगर आपके बाग में नहीं गए तो सडन चेंज आपको लगेगा कि पत्ता प्लांट आपका पूरी तरीके से सूख चुका है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये दो दिन में आपकी पत्ता सूखने लगेगा और तीन से चार दिन में उसका जो टहनिया वो भी सूखने लगेगा। अगर आपने सही टाइम से उसका अगर treatment नहीं किया तो आपका पौधा मरने की भी चांसेस है और ये बहुत तेज़ी से फैलता है। उसका जो मूल लक्षण है वो पहले आपका पत्ता रोल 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 सूख के रोल रोल होने लगेगा और उसका दो से तीन दिन के बाद उसका जो टहनिया रहेगा वो भी सूख जाएगा। अभी हम लोग जानेंगे कि ये उकटा रोग या आपका सूखा रोग या इंग्लिश में जो विल्ट बोलते वो होता क्यों है, उसका रीज़न क्या है। ज़मीन पे फिजेरियम नाम का एक फंगस रहता है, वो क्या करता है, ज़मीन पे जो प्लांट का जो जड़ रहता है वो जड़ को खाद लेने वाली जो जड़ रहता है उसको वो सड़ा देता है। जैसे वो सड़ा देता है उसकी वजह से वो प्लांट को या पौधे को वो खाद नहीं मिल पाता है, जिसकी वजह से सबसे पहले उसका जो पत्ता वो सूखने लगता है और रोल होने लगता है। जैसे धीरे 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 उसका प्रकोप बढ़ते जाता है, जिसकी वजह से प्लांट को भी कुछ भी खाद नहीं मिलता है, जिसकी वजह से पत्ता और वो टहनियाँ दोनों सूख जाता है।
और कुछ टाइम के बाद ये इतना तेज़ी से फैलता है कि कुछ टाइम के बाद पौधा ख़त्म भी हो जाता है, अगर सही टाइम से आपने उसका treatment नहीं किया तो। इसकी प्रिवेंटिव मेजर पर आप नीम की खली या हमारा जो मस्टर्ड की जो खली रहता है उसको आप हल्का सा पानी में घोल के अगर पेड़ की चारों बाजू में अगर आप दे देंगे तो ये हमारा प्रिवेंटिव मेजर पर वो काम करता है। जो उकटा रोग रहता है या विल्ट या आपका सूखा रोग बोलते हैं वो नॉर्मली नहीं होता है, ये प्रिवेंटिव मेजर पर। अगर आपको लगता है कि ये रोग ऑलरेडी आपकी प्लांट के ऊपर आ चुका है तो आपको तुरंत उसका उपचार करना चाहिए। जैसे बाविस्टिन का दवा आपको मार्केट में मिलता है तो उसको दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से घोल के जो प्लांट पे उसका प्रकोप आया है उसकी जो जड़ है उसमें भी डाल दीजिए और उसके साथ साथ उसको हल्का स्प्रे भी कर दीजिए, तो ये तुरंत आपका काम करना चालू हो जाएगा। और उसकी साथ साथ आप दूसरा भी उसका काफ़ी treatment है, जैसे आप प्रिकोनाजोल को टू एम एल पर लीटर के हिसाब से भी मिक्स करके अगर आप उसको स्प्रे करेंगे और हल्का सा उसकी जड़ में भी डालेंगे तो भी ये आपको काम करेगा। और अगर ये आपने पहले ही अगर जैसे जून महीने में या जुलाई महीने में अगर आप यूज़ कर लेंगे तो ये काफ़ी आपको प्लांट को वो फ़ायदा देगा। उसके साथ साथ अगर दूसरा भी treatment है, काफ़ी सारा treatment है उसका, जैसे कार्बनडिज्म आप दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से लेके स्प्रे करेंगे तो ये आपको प्रिवेंटिव मेजर पर भी काम करेगा, या अगर हो भी गया है तो भी आप ड्रिंचिंग करेंगे तो भी वो काम आएगा। और उसके साथ साथ अगर आप सोचते हैं कि आपको ऑर्गेनिक तरीके से उसको treatment करना है तो ट्राइकोडर्मा का जो कल्चर है उसको आपको 50 टू 60 एम एल पर लीटर के हिसाब से मिक्स करके आप उसकी रूट में थोड़ा ड्रिंचिंग कीजिए और उसके साथ साथ उसको आप स्प्रे कीजिए, तो आपको जो ये विल्ट है या आपका जो सूखा रोग बोलते हैं या उकटा रोग बोलते हैं उससे आपको प्लांट को राहत मिल जाएगा। एंथ्रोक्रोनोज भी अमृत में एक बड़ी बीमारी है। अभी एंथ्रोक्रोनोज हुआ करके कैसे पता चलेगा? तो guava में क्या होता है या अमरूद में हमारा जो नया पत्ता जो निकलता है और जो जो टहनी की जो ऊपरी हिस्सा रहता है उसमें नया पत्ता रहता है, और वो पत्ता क्या होता है कि ब्लैक ब्लैक स्पॉट हो जाता है, डार्क स्पॉट हो जाता है और पत्ता वो आगे नहीं बढ़ता है, सूखने लगता है। और उसके साथ साथ जो अमरूद भी जो रहता है वो भी उसके ऊपर स्पॉट स्पॉट आ जाता है, पूरा चारों तरफ स्पॉट स्पॉट आ जाता है। और वो जो स्पॉट की वजह से स्मॉल स्मॉल होल जैसा आपको दिखेगा, स्पॉट स्पॉट दिखेगा, उसकी वजह से वो अमरूद बड़ा नहीं होता है और सूखने भी लगता है और मार्केट में उसका कोई भी वैल्यू नहीं मिलता है, जिसकी वजह से किसानों को बहुत नुकसान होता है। अगर मार्केट में लेके जाएंगे तो आपको कोई खरीदने वाला भी नहीं है वो अमरूद को। तो अगर इस टाइप का अगर आपको लगता है कि इस टाइप का अगर कोई disease आपको दिख रहा है एक दो पौधे में, और मैंकोजेब को लेके दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से आप हमारा स्प्रे करने वाला जो टैंकी रहेगा उसमें डाल के अच्छी तरीके से आप स्प्रे कीजिए, तो आपका जो ये disease है उसको बहुत अच्छी तरीके से आप control कर सकते हैं। इसको आपको दो से तीन बार स्प्रे करना पड़ेगा और दो स्प्रे के बीच में आपको दस दिन का गैप रखना पड़ेगा। उसके बाद हम लोग बात करेंगे फल मक्खी के बारे में। ये फल मक्खी बहुत कॉमन है और ये फल मक्खी सबसे ज़्यादा अमरूद की जो फसल है उसको नुकसान पहुंचाते हैं। अगर हम लोग बात करेंगे तो एक फल मक्खी उसकी लाइफ में 1200 से 1500 अंडा देते हैं, जिसकी वजह से उनका जो जो फल मक्खी का जो तादाद है वो बहुत ज़ोर से बढ़ती है। अगर आपने सही से उसको अगर आपने प्रिकॉशन नहीं लिया तो हो सकता है कि आपकी जो अमरूद की पूरी फसल वो ख़राब कर सकते हैं। तो फल मक्खी क्या करता है कि पहले जो आधा पका हुआ जो अमरूद रहेगा उसमें सुरंग बनाते हैं और बना के क्या करता है कि अंडा छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी सारा जो इल्ली वगैरह क्रिएट होता है और वो इल्ली अंदर जाके धीरे धीरे अंदर घुसते घुस के वो पूरा अमरूद को वो सड़ा देते। अगर आप उसको खोल के देखेंगे तो उससे छोटी छोटी इल्लियाँ भी या बड़ी बड़ी इल्लियाँ भी निकलेगा और ये जब तक आप देखेंगे तब तक आपका जो अमरूद है वो सड़ चुका होता होगा और ये आपका पूरा फसल को बर्बाद कर देता है और ये सबसे ज़्यादा डेंजर भी है। तो उसका आप प्रिकॉशन आप कैसे ले सकते हैं या उसका treatment आप कैसे कर सकते हैं। फल मक्खी की उपचार करने के लिए सबसे पहले आपको पूरी बाग को साफ रखना पड़ेगा और जो भी खरपतवार है उसको हटा के दूर फेंकना पड़ेगा। और उसके साथ साथ अगर आपको लगता है कि फल मक्खी फल मक्खी आपकी बाग में आ चुके हैं या आपको दिख रहा है तो वो टाइम पे आप डाइमिथाइड आपको 1.5 एम एल पर लीटर के हिसाब से मिक्स करके आप स्प्रे कर सकते हैं। या जो इमिडाक्लोप्रिड है वो भी आप वो, वो आपको 1.5 एम एल के हिसाब से या 2 एम एल के हिसाब से आप पानी में मिला के आप उसको स्प्रे करेंगे तो आपको फल मक्खी से राहत मिल सकता है। आपको इसको दो से तीन बार स्प्रे करना पड़ेगा और हर एक स्प्रे के बीच में आपको दो स्प्रे के बीच में आपको दस दिन का गैप देना पड़ेगा। अभी हम लोग बात करेंगे मिलीबग के बारे में। मिलीबग भी एक प्रमुख बीमारी है, ये भी हमारा जो अमरूद का फसल है उसको काफ़ी नुकसान पहुंचाता है। तो मिलिक बग क्या होता है, हमारा आजू बाजू में जो खरपतवार रहता है नॉर्मली उसमें वो रहता है, और कुछ टाइम के बाद हमारा जो अमरूद की जो बाग है वो बाग में वो हमारा जो रूट रहता है, रूट से चढ़ के वो पूरा पत्ते और अमरूद तक वो पहुँच जाता है। और जाने के बाद क्या करता है, पहले वो पत्ते को पूरा लावा छोड़ के पूरा कवर कर लेते हैं, और कवर करने के साथ साथ वो क्या करता है, जो अमरूद और जो जो पौधा और दोनों का जो रस है उसको चूसते और चूस के पूरा अमरूद के साथ साथ पौधे को भी वो पूरा ख़राब कर देते हैं। उसमें आपका काफ़ी पूरा जो अमरूद का फसल वो ख़राब होता है और आपको काफ़ी नुकसान भी हो सकता है। अगर आपको लगता है कि मिलीबग का प्रकोप आपको आपके बाग में दिख रहा है तो आप तुरंत क्या कीजिए कि जो डाईमिथाइड है उसको 1.5 ml के हिसाब से प्रति लीटर घोल के आप स्प्रे कर सकते हैं, या आपके पास अगर इमिडाक्लोप्रिड इजीली मिल रहा है तो वो भी आप उसको पानी में घोल के उसको स्प्रे कर सकते हैं, तो आपको वो मिलीबग से राहत मिल जाएगा। और उसका जो स्प्रे करने का शेड्यूल है, हर एक स्प्रे का नॉर्मली जो रहता है दो से तीन बार आपको स्प्रे करना पड़ेगा। अगर कम है तो अगर एक या दो बार भी करेंगे तो आपको वो control हो जाएगा। अगर आपको लग रहा है थोड़ा ज़्यादा हुआ है तो तीन बार उसको दो से तीन बार स्प्रे कीजिए और दोनों स्प्रे के बीच में दस दिन का गैप रखिए। अभी हम लोग बात करेंगे एक कॉमन disease है, हमारा बीमारी है अमरूद में, जो कि पत्ती धब्बा रोग या फल सड़न रोग बोलते हैं। ये बीमारी जब भी होता है तो आप अगर अमरूद की खेत में जो पत्ता रहता है उसमें देखेंगे कि स्पॉट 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 आपको देखा, छोटा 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 छिटका छिटका धब्बा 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 जैसा आपको स्पॉट, ब्लैक स्पॉट जैसा, डार्क स्पॉट जैसा आपको दिखेगा। और उसके साथ साथ अगर आप अमरूद को अगर देखेंगे तो अमरूद में भी आपको कुछ काला काला धब्बा दिखेगा। वो शुरुआत में आपको क्या होगा, अमरूद में छोटा छोटा काला धब्बा दिखेगा, लेकिन बाद में क्या होगा कि अमरूद सूखने लगेगा और सूख के धीरे धीरे वो सड़ने लगेगा और सड़ के वो नीचे गिर जाएगा। और ये भी कुछ फफूंदी की वजह से ही होता है। और ये, ये अगर अटैक की है, अटैक किया अगर फ्रूट में तो फ्रूट पूरा ख़राब हो जाता है। अगर इस टाइप का अगर आपको कुछ सिम्टम्स मिल रहा है, पत्ते में धबा धबा या अमरूद के ऊपर कुछ काला दाग आ रहा है और वो बढ़ते फिर नीचे गिर जाता है, तो आप पूरा श्योर हो जाएंगे कि आपका जो पत्ती धब्बा रोग या फल सड़न रोग आपकी बाग में आ चुका है। तो इसके लिए आपको क्या करना है ना, कार्बनडिज्म प्लस आपका जो मैंकोजेब दोनों को आपको मिक्स करना है और दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से आपको मिक्स करके आपको पूरी बाग में आपको स्प्रे करना है।
अगर आपको लग रहा है ये थोड़ा प्रकोप ज़्यादा है तो आप दो से तीन बार आप उसको स्प्रे कीजिए। अगर थोड़ा थोड़ा स्टार्टिंग है तो आप एक दो बार अगर आप स्प्रे करेंगे तो आपका वो control हो जाएगा। और दोनों स्प्रे के बीच में आप वही दस दिन का गैप मेंटेन कीजिए और उसको टाइम टू टाइम उसको मॉनिटरिंग कीजिए। अभी हम लोग बात करेंगे अमरूद में पाई जाने वाली तना भेदक कीट के बारे में, जिसको ट्रंक बोरर भी बोलते हैं। कुछ कीट रहता है, वो क्या करता है कि हमारा अमरूद की या कोई भी जो ट्रंक रहता है उसमें वो क्या करता है, होल सुरंग बना देते हैं। और सुरंग बना के क्या करते हैं, अंदर अंदर उसकी जो पेट को वो, वो खाने लगते हैं और उसमें सुरंग बना के पूरा इंटरनली वो पूरा प्लांट को डैमेज कर देते हैं। अगर आप उसको टहनी को अगर ज़ोर से प्रेस करेंगे तो कभी-कभी इतना डैमेज कर देते हैं कि आप हाथ देंगे तो वो नीचे भी गिर जाएगा। आपको पता नहीं चलेगा कि वो प्लांट में ऐसा मतलब उन्होंने कीट जो इंसेक्ट रहता है उतना वो डैमेज ऑलरेडी कर चुके। तो इस टाइप का जो बीमारी है वो बहुत डेंजर है। ये नॉर्मली बहुत कम पाया जाता है, लेकिन अगर कोई प्लांट में अगर ये अटैक करता है, अगर आपको पता नहीं चला तो वो प्लांट को पूरा वो डैमेज कर देते हैं और वो ऊपर से पूरा वो ख़त्म हो जाता है। तो इस टाइप का अगर आपको कोई आपको मिला तना भेदक कीट का अटैक मिला आपके पौधे में, तो वो केस में आप क्या कर सकते हैं कि आप कोशिश कीजिए एक तार ले या कोई मेटल का वायर ले और लेके अगर उसके अंदर घुसा के उसको निकालने की कोशिश कीजिए। ये एक उसका उपाय है। अगर आपको वो पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, फिजिबल नहीं है, तो वो केस में आप क्या कर सकते हैं कि किरोसिन रहेगा या पेट्रोल रहेगा, आप इंजेक्शन लीजिए और उसके अंदर उसको इंजेक्ट कीजिए। इंजेक्ट करने के बाद आप उसको को जो होल है उसको ओपन मत रखिए, वो क्या कीजिए उसमें मिट्टी भर दीजिए। तो क्या होगा कि उसका जो स्मेल है वो स्मेल में जो भी कीट रहेगा अंदर वो ख़त्म हो जाएगा। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये दोनों आपकी पास अगर यूज़ नहीं करना है तो कुनल फॉस का कुछ मेडिसिन आता है, उसको भी आप टू एम एल पर लीटर के हिसाब से अगर इंजेक्ट करेंगे तो भी आपका काम बन जाएगा। तो इस तरीके से आपका जो ट्रंक बोरर या आपका जो तना छेदक या तना भेदक बोलते हैं, कीट बोलते हैं, उसको आप control कर सकते हैं। दोस्तों ये थी अमरूद में होने वाली प्रमुख बीमारी के बारे में इंफॉर्मेशन। आशा करता हूँ कि आपको काफ़ी अच्छा इन्फॉर्मेशन ये वीडियो पे मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को आप लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक समय-समय पर पहुंचती रहे। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।